नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त बजरंग प्रजापति एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ, एक और ऐतिहासिक योद्धा की वीरगाथा लेकर। मोहम्मद बिन कासिम के आक्रमण से एक चौथाई सदी बीत चुकी थी। लगभग 25 वर्ष का समय व्यतीत हो चुका था। तोड़े गए मंदिरों, मठों और चैत्यों के ध्वंस शेष अब टीले का रूप ले चुके थे और उनमें उपजे वन में विषैले जीवों का आवास था। कासिम ने अपने अभियान में युवा आयु वाले एक भी व्यक्ति को जीवित नहीं छोड़ा था। या यूँ कहिए, अब इस क्षेत्र में हिन्दू प्रजा अत्यल्प ही थी। एक बालक जो कासिम के अभियान के समय मात्र आठ वर्ष का था, वह इस कथा का मुख्य पात्र है, जिसका नाम तक्षक है। तक्षक के पिता सिंधु नरेश दाहिर के सैनिक थे। इसी कासिम की सेना के साथ युद्ध में वीरगति पा चुके थे। लूटती अरब सेना अब तक्षक के गाँव में पहुँची तो हाहाकार मच गया। स्त्रियों को घरों से खींच खींच कर उनकी देह लूटी जाने लगी। भय से आक्रांत तक्षक के घर में भी सब चिल्ला उठे। तक्षक और उसकी दो बहनें भय से कांप उठी थी। तक्षक की माँ पूरी परिस्थिति समझ चुकी थी। उसने कुछ देर तक अपने बच्चों को देखा, जैसे एक निर्णय पर पहुँच गई। माँ ने अपने तीनों बच्चों को खींचकर अपनी छाती से चिपका कर लिया और रो पड़ी। फिर देखते देखते उस शतरानी ने म्यान से तलवार खींचा और अपनी दोनों बेटियों का सर काट डाला। उसके बाद बेटे की ओर अंतिम दृष्टि डाली और तलवार को अपनी छाती में उतार लिया। आठ वर्ष का बालक एकाएक समय को पढ़ना सीख गया। उसने भूमि पर पड़ी मृत माँ के आंचल से अंतिम बार अपनी आँखें पोंछी और घर के पिछले द्वार से निकलकर खेतों की ओर जंगल में भागा।
दोस्तों, कहानी में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा एक गेमिंग ऐप के बारे में, जिसका नाम है एमपीएल, जिसके ब्रांड एम्बेसडर हैं नन अदर देन आपके फेवरेट विराट कोहली। इस MPL Gaming App पर आप खेल सकते हैं बहुत सारे अमेजिंग गेम्स जैसे carrom, rummy, fruit chop, bubble shooter. It is a genuine and safe mobile gaming app. तो आप जानते हैं कि ये गेम खेलकर आप बहुत सारे पैसे भी कमा सकते हैं, अपने फ्रेंड्स को रेफर कर सकते हैं, जिससे आपको बहुत सारे टोकन मिलेंगे, जिससे आप और भी ज्यादा गेम खेल सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, मैं मोबाइल पर गेम खेल रहा हूं और मैंने यहां पर बहुत सारे पैसे भी जीत लिए हैं। इसे मैं इजीली विड्रॉ करा सकता हूं पेटीएम या यूपीआई के through. So guys, go and download this app right now. आप भी घर बैठे बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं। लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। All the best.
पच्चीस वर्ष बीत गए थे। तब का अष्टवर्षीय तक्षक अब बत्तीस वर्ष का पुरुष होकर कन्नौज के प्रतापी शासक नागभट द्वितीय का मुख्य अंगरक्षक था। वर्षों से किसी ने उसके चेहरे पर भावना का कोई चिन्ह नहीं देखा था। वह न कभी खुश होता था और न कभी दुखी। उसकी आँखें सदैव अंगारे की तरह लाल रहती थी। उसके पराक्रम के किस्से पूरी सेना में सुने सुनाए जाते थे। अपनी तलवार के एक बार से हाथी को मार डालने वाला तक्षक सैनिकों के लिए आदर्श था। कन्नौज नरेश नागभट्ट अपने अतुल्य पराक्रम, विशाल सैन्य शक्ति और अरबों के सफल प्रतिरोध के लिए विख्यात थे। सिंध पर शासन कर रहे अरब कई बार कन्नौज पर आक्रमण कर चुके थे, पर हर बार योद्धा राजपूत उन्हें खदेड़ देते। युद्ध के सनातन नियमों का पालन करते नागभट्ट कभी उनका पीछा नहीं करते, जिसके कारण बार बार वे मज़बूत होकर पुनः आक्रमण करते, ऐसा पंद्रह वर्षों से हो रहा था। आज महाराज की सभा लगी थी। कुछ ही समय पूर्व गुप्तचर ने सूचना दी थी कि अरब के खलीफा के सहयोग लेकर सिंध की विशाल सेना कन्नौज पर आक्रमण के लिए प्रस्थान कर चुकी है और संभवतः दो से तीन दिन के अंदर यह सेना कन्नौज की सीमा पर होगी। इसी संबंध में रणनीति बनाने के लिए महाराज नागभट ने यह सभा बुलाई थी। नागभट का सबसे बड़ा गुण यह था कि वे अपने सभी सेना नायकों का विचार लेकर ही कोई निर्णय करते थे। आज भी सभा में सभी सैनिक अपना विचार रख रहे थे। अंत में तक्षक उठ खड़ा हुआ और बोला, महाराज, हमें इस बार वैरी को उसी की शैली में उत्तर देना होगा। महाराज ने ध्यान से देखा, अपने इस अंगरक्षक की ओर बोले, अपनी बात खुलकर कहो तक्षक, हम कुछ समझ नहीं पा रहे। तक्षक ने कहा, महाराज, अरब सैनिक महाबर्बर हैं। उनके साथ सनातन नियमों के अनुरूप युद्ध करके हम अपनी प्रजा के साथ घात ही करेंगे। उन्हें उनकी ही शैली में हराना होगा। महाराज के माथे पर लकीरें उभर आई और बोले, किंतु हम धर्म और मर्यादा को कैसे छोड़ सकते हैं तक्षक? तक्षक ने कहा, मर्यादा का निर्वाह उसके साथ किया जाता है जो मर्यादा का अर्थ समझते हों। ये बर्बर धर्मोन्मत्त राक्षस हैं। इनके लिए हत्या और बलात्कार ही धर्म है, पर यह हमारा धर्म नहीं है। राजा का केवल एक ही धर्म होता है महाराज, और वह है प्रजा की रक्षा। देवल और मुल्तान का युद्ध याद करें महाराज, जब कासिम की सेना ने दाहिर को पराजित करने के पश्चात प्रजा पर कितना अत्याचार किया था। ईश्वर न करे, यदि हम पराजित हुए तो बर्बर अत्याचारी अरबी हमारी स्त्रियों, बच्चों और निर्जीव प्रजा के साथ कैसा व्यवहार करेंगे, यह महाराज आप जानते ही हैं। आप जानते कि किस तरह से भारतीय नारियों को खुले बाज़ार में बेचा गया, किस तरह से उन्हें एक वस्तु की तरह समझा और भोगा गया।
महाराज ने एक बार पूरी सभा की ओर निहारा, सबका मौन तक्षक के तर्कों से सहमत दिख रहा था। महाराज अपने मुख्य सेनापति मंत्री और तक्षक के साथ गुप्त सभा कक्ष की ओर बढ़ गए। अगले दिवस की संध्या तक कन्नौज की पश्चिम सीमा पर दोनों सेनाओं का पड़ाव हो चुका था और आशा थी कि अगला प्रभात एक भीषण युद्ध का साक्षी होगा। आधी रात्रि बीत चुकी थी। अरब सेना अपने शिविर में निश्चिंत सो रही थी। अचानक तक्षक के संचालन में कन्नौज की एक चौथाई सेना अरब शिविर पर टूट पड़ी। अरबों को किसी हिंदू शासक से रात्रि युद्ध की आशा न थी। वे उठते, सावधान होते और हथियार संभालते, इसके पूर्व ही आधे अरब गाजर मूली की तरह काट डाले गए। इस भयावह निशा में तक्षक का शौर्य अपनी परिकाष्ठा पर था। वह अपनी तलवार चलाते जिधर निकल पड़ता, उधर ही भूमि शवों से पट जाती। उषा की प्रथम किरण से पूर्व अरबों की दो तिहाई सेना मारी जा चुकी थी। सुबह होते ही बची सेना पीछे भागी, किंतु आश्चर्य है, महाराज नागभट अपने शेष सेना के साथ उधर तैयार खड़े थे। दोपहर होते होते समूची अरब सेना काट डाली गई। अपनी बर्बरता के बल पर विश्व विजय का स्वप्न देखने वाले आतंकियों को पहली बार किसी ने ऐसा उत्तर दिया था। विजय के बाद महाराज ने अपनी सभी सेना नायकों की ओर देखा। उनमें तक्षक का कहीं अता पता नहीं था। सैनिकों ने युद्ध भूमि में तक्षक की खोज प्रारंभ की तो देखा लगभग हज़ार अरब सैनिकों के शवों के बीच तक्षक की मृत देह दमक रही थी। उसे शीघ्र उठाकर महाराज के पास लाया गया। कुछ क्षण तक इस अद्भुत योद्धा की ओर चुपचाप देखने के पश्चात महाराज नागभट आगे बढ़े और तक्षक के चरणों में अपनी तलवार रखकर उसकी मृत देह को प्रणाम किया। युद्ध के पश्चात युद्ध भूमि में पसरी नीरवता में भारत का वह महान सम्राट गरज उठा। आप आर्य व्रत की वीरता के शिखर थे तक्षक। भारत ने अब तक मातृभूमि की रक्षा में प्राण न्यौछावर करना सीखा था। आपने मातृभूमि के लिए प्राण लेना सिखा दिया। भारत युगों युगों तक आपका आभारी रहेगा। इतिहास साक्षी है। इस युद्ध के पश्चात अगले तीन शताब्दियों तक अरबों ने भारत की तरफ़ आँख उठाकर देखने की हिम्मत नहीं हुई। हम ऐसे महान पराक्रमी और दूरदृष्टा तक्षक को सादर प्रणाम करते हैं। इस वीर योद्धा की यह वीर गाथा आपको कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। एक बार फिर आपके सामने उपस्थित होगा एक और ऐसे ही योद्धा को साथ लेकर। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।